आप देख रहे हैं Daily Insider, मैं हूं आपके साथ प्राची तिवारी। हम आए हैं Bareilly, Bareilly यानी कि नाथ नगरी। नाथ नगरी में आना और नाथ मंदिरों के दर्शन ना करना ये कुछ अधूरा सा लगता है। हम आए हैं इस वक्त Bareilly के Trivati nath mandir में, जहां पे भगवान भोलेनाथ की 60 फीट ऊंची प्रतिमा बनाई गई है। अगर बात की जाए मंदिर में इस प्रतिमा के बनाने की, तो काफ़ी लंबे समय से इस प्रतिमा को बनाने का जो कार्य था वो चलता आ रहा था। काफ़ी प्रयासों के बाद जो ये प्रतिमा है वो बनाई गई और आज यहाँ पे विराजमान है। जी हाँ, सबसे बड़ा जो आकर्षण का केंद्र है वो भगवान शिव की ये प्रतिमा मानी जाती है। भक्तों का जो तांता लगता है वो इसे देखने के लिए यहाँ पे आता है और दूर दराज से जो भक्त हैं वो अपनी आस्था को लेकर यहाँ पे भोलेनाथ के दर्शन करने आते हैं। जी हाँ, भव्य तरीके से बनाया है मंदिर Bareilly का आकर्षक मंदिर माना जाता है। हम मुख्य स्थान से मुख्य मंदिर की तरफ होते हुए जा रहे हैं। ये मंदिर का मुख्य मेन प्रवेश द्वार है, जहाँ पे इस तरीके का आपको नज़ारा देखने को मिलेगा। हरियाली के बीच में भगवान भोलेनाथ का ये मंदिर आपको बेहद ही सुकून के जो पल है वो बिताने को भी मिल सकता है। आप आस्था के तौर पे यहाँ पे आएंगे, दर्शन कर सकते हैं अपने परिवार के साथ, अपने दोस्तों के साथ और अपने नज़दीकियों और करीबियों के साथ। अगर बात की जाए इस मंदिर के बनाने की और इसके इतिहास के बारे में, इसकी कहानी क्या कुछ है, तो एक मिथक माना जाता है और कहा जाता है, उसके बारे में भी हम आपको बताएंगे, जो कि बहुत ही दिलचस्प कहानी है मंदिर के निर्माण की। जी हाँ, कहा जाता है जो मंदिर अभी आपको भव्य तरीके में बना दिख रहा है, प्राचीन काल में जब ये मंदिर पुराना था तो इसके दूर दराज तक पूरे जीव जंतु पाए जाते थे और जंगल झाड़ियाँ पाई जाती थी। यानी कि माना जाता है कि दूर दराज तक कोई आसपास रहने वाला नहीं था। और हाँ, इतना पाया जाता था कि यहाँ पे वन्य जीव जंतु आपको देखने को मिलते थे, किंतु जो बाहर लोग रहते थे वो यहाँ पे अपने पशु पंछियों को चराने के लिए ज़रूर आते थे। कहानी की जो शुरुआत होती है वो यहाँ से होती है कि चारवाहा अपने पशु को चराने के लिए आता है और नींद थकने की वजह से वो यहाँ पे सो जाता है। सपने में भगवान भोलेनाथ उसे दर्शन देते हैं और दर्शन में उन्हें ख्याल आता है कि तीन वट वृक्षों के बीच में भगवान भोलेनाथ का जो शिवलिंग है वो वहाँ बना है। चारवाहे की जब नींद खुलती है तो उसने वहाँ खुदाई करना शुरू किया। जी हाँ, वट तीन वट वृक्षों के बीच में भगवान शिव की जो प्रतिमा है, जो शिवलिंग है, वो मिलती है। तीन वट वृक्षों के बीच में पाए जाने के कारण इसका नाम त्रिवटीनाथ पाया जाता है। कहा जाता है पुराने मंदिरों में यहाँ पे टीला भी मौजूद था, जिसे पांचाल प्रदेश के नाम से जाना जाता है।
हम मंदिर के मुख्य भाग में हैं और ये आप देख सकते हैं अंदर सामने भगवान राम की और माँ जानकी की प्रतिमा मौजूद है। ये सुंदर छवि आपको मंदिर के अंदर मुख्य भाग में आने को मिलेगी। दीप जल रहे हैं, सुबह का वक्त है और शांति और सुकून के जो एक आपको दृश्य देखने को मिलेगा वो सुबह के वक्त आपको यहाँ देखने को मिल जाएगा। सो अभी यहाँ पे शांति के जो माहौल है वो देखने को मिल रहा है, लेकिन धीरे-धीरे जैसे ही सुबह जो है वो बढ़ने लगेगी, लोगों का जो तांता है वो आना शुरू हो जाएगा। पुराने मंदिर के नाम से प्रसिद्ध इस मंदिर की अगर खासियत बताएं तो भगवान शिव की जो 60 फीट ऊंची प्रतिमा के कारण ये दूर दराज तक लोगों में मशहूर है। अपने आस्था को, अपनी मनोकामना को लोग लेकर यहाँ पे आते हैं, जो अपने दुख दर्द भगवान को समर्पित करते हैं और भगवान भोलेनाथ यानी कि नाथ मंदिर में अपनी जो दुख दर्द है उसे समर्पित करते हैं और भगवान के आगे सौंपते हैं। जी हाँ, मंदिर की बात की जाए तो मंदिर कोई भी हो, आस्था का प्रतीक होता है, लोगों का विश्वास होता है। जहाँ लोगों का विश्वास जुड़ता है वहीं से मंदिर की जो आस्था है वो बढ़नी शुरुआत हो जाती है। ये है इतिहास Trivati nath mandir का जो हमने आपको दिखाया। मंदिर का मुख्य भाग भी हमने आपको दिखाया कि कितनी प्रतिमाएं मौजूद हैं। यहाँ पे भोलेनाथ की प्रतिमा के साथ साथ और देवी देवताओं की जो प्रतिमा है वो भी मौजूद है। ये मंदिर का मुख्य भाग है, यहाँ पे ये सारे दृश्य हैं और आगे हम आपको दिखाते चलते हैं कि यहाँ पे बजरंग बली की जो मूर्ति है वो कहाँ पे विराजमान है। ये मुख्य द्वार से थोड़ा सा आप हट के यहाँ पे आएंगे तो ये यहाँ पे बजरंग बली की बालाजी की मूर्ति विराजमान है। चार गदाओं के साथ हनुमान जी की जो मूर्ति है वो सुशोभित हो रही है और उनकी जो छटा है वो देखते हुए बन रही है। जी हाँ, भगवान भोलेनाथ के साथ अन्य देवी देवताओं की जो मूर्ति है, यानी कि अन्य लोग जो भगवान अन्य भगवानों में भी श्रद्धा रखते हैं वो भी उन्हें देखने को मिलेगा। यानी कि नाथ नगरी नाथ मंदिर के नाम से तो मशहूर है, लेकिन आपको अपने देवी देवताओं को भी देखने का मौका मिलेगा। आप हर किसी के दर्शन कर सकते हैं, हर किसी में अपनी छटा बिखेर सकते हैं। अब हम मुख्य द्वार से होते हुए बाहर की तरफ जा रहे हैं और एक बार पूरा हम दिखाना चाहेंगे कि किस तरीके से इसकी जो सजावट है और क्या किस तरीके से जो मंदिर का निर्माण कार्य हुआ है। अगर शाम के वक्त आरती है, कुछ भी हो रहा है, कोई भी कार्यक्रम रखा गया है तो लोगों के बैठने का एक अच्छा इंतजामात किया गया है। और ऊपर देख सकते हैं पंखे लगे हैं, व्यवस्थाएं अच्छी हैं कि अगर यहाँ पे भक्तगण बैठे हैं तो उन्हें किसी भी प्रकार की जो दिक्कत है, परेशानी है वो ना हो। हम यहाँ से निकलते हुए बाहर की ओर चल रहे हैं और बाहर की ओर क्या कुछ जो कुछ भी बाकी है मंदिर का, हम सारी चीज़ें आपको दिखाने की कोशिश करेंगे। ये मुख्य द्वार से होते हुए हम बाहर की तरफ जा रहे हैं। अब देख रहे हैं आप सूरज की जो रोशनी है वो थोड़ी-थोड़ी बढ़ रही है और सूरज की रोशनी के साथ आप देख रहे हैं मंदिर की जो छटा है वो और भी सुंदर होती जा रही है। ये फूल कमल जो खिले हुए हैं मंदिर की जो साज सज्जा है उसे और बढ़ा रही हैं। नवग्रह मंदिर ये अंदर है, बंद है अभी, हमें लगता है सुबह के वक्त होने के कारण इस वजह से।
इस तरीके से ये मंदिर पूरा बना हुआ है और फैला हुआ है। आगे हमने आपको दिखाया, अगर शुरुआत से बात की जाए तो भगवान भोलेनाथ के मंदिर के प्रतिमा के साथ जो सबसे ऊंची प्रतिमा, उसके साथ हमने मंदिर का जो मुख्य भाग था वो दिखाया। ये यहाँ पे वाटिका की तरह बना हुआ है मंदिर में, जी हाँ, जहाँ पे आप आके एक अच्छा वक्त बिता सकते हैं। हम धीरे धीरे होते हुए मंदिर से बाहर जा रहे हैं। अगर आप Bareilly आ रहे हैं तो हमारा ये कहना है, एक बार नाथ मंदिरों के जो दर्शन है वो अवश्य करें। हम अपने चैनल के थ्रू Daily Insider के जरिए आपको दिखाना चाहते हैं कि जो Bareilly में नाथ मंदिर है वो किस तरीके से मशहूर है, उनका क्या कुछ महत्व है और वो किस तरीके से यहाँ के दिलों में, यहाँ के लोगों के दिलों में बसे हुए हैं। यहाँ से होते हुए हम जहाँ से शुरुआत किए थे हम वहीं पे आ चुके हैं और किस तरीके से मंदिर का निर्माण था, क्या कुछ कहानी है और क्या कुछ महत्व है वो हमने आपको बताया। ये देख सकते हैं, एक बार फिर से भोलेनाथ की प्रतिमा की ओर हम आपको लेकर आए, क्योंकि जो छटा है वो बेहद ही खूबसूरत है और देखने में आकर्षित लग रही है। नज़ारा देख सकते हैं, भोलेनाथ जिन्हें देवों के देव महादेव कहा जाता है, अपने हाथों में त्रिशूल लिए और डमरू लिए किस तरीके से खड़े हैं। हाथ में कमंडल है और सिर पे माँ गंगा विराजमान है। किस तरीके से जो प्रतिमा उनकी बनाई गई है, जो सोच रखी गई है, वो सुशोभित कर रही है कि नाथ नगरी में आने वाला एक बार तो अगर देखेगा तो यहाँ पे अपनी नज़रें गड़ाए रह जाएगा। जी हाँ, ये था Trivati nath mandir का इतिहास। क्या कुछ इतिहास था, किस तरीके से मंदिर को बनाया गया था और क्या कुछ अभी मंदिर की वास्तविक स्थिति है, किस तरीके से मंदिर में कार्यक्रम होते हैं, किन किन देवताओं की मूर्तियां हैं, ये सब हमने अपने चैनल Daily Insider के जरिए आपको दिखाया। हमारा यही कहना है कि एक बार Bareilly आइए तो ज़रूर जो Trivati nath mandir है उसके साथ साथ जो नाथ मंदिर है उनके दर्शन जरूर करें। और आपके मेरा यकीन है कि आप यहाँ पे आएंगे तो ठहरेंगे और एक सुकून के जो पल है वास्तव में भगवान के होने का, भोलेनाथ के होने का जो आपको अंदर से जो महसूस होगा वो आप ज़रूर महसूस कर पाएंगे। वीडियो जर्नलिस्ट बाबूलाल के साथ मैं Prachi Tiwari, Daily Insider, Bareilly.
UP और देश दुनिया की तमाम ताजा तरीन खबरों के लिए गूगल प्ले स्टोर से आज ही डाउनलोड करें हमारा तेजी से उभरता न्यूज ऐप Daily Insider.